नमस्कार, तो आज आप हम Reliance Power के बारे में बात करेंगे और लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे देखेंगे और लेटेस्ट न्यूज़ की भी चेक करेंगे। तो Reliance Power की बात करी जाए तो स्टॉक ने काफ़ी बढ़िया ब्रेकआउट दिया है आज, क्योंकि यहाँ पे आप लोग नज़र डालोगे तो स्टॉक में काफ़ी अच्छी मूव बनी थी, जबकि यहाँ पे 32 33 लेवल के करीबन यहाँ के रेजिस्टेंस बना था, स्टॉक ने उस लेवल को ब्रेकआउट किया है, अपर सर्किट में लॉक हो चुका है। पिछले 10-15 दिनों से कंटिन्यूस स्टॉक ने अपर साइड की तेज़ी पकड़ी है, क्योंकि जब गिरावट हो चुकी थी पिछले एक डेढ़ महीनों में तो यहाँ पे स्टॉक ने 200 मूविंग एवरेज का सपोर्ट लिया, वहीं से स्टॉक ने एक तेज रिकवरी जनरेट की है। तो कोई खास न्यूज़ है क्या उसके ऊपर बात की जाए तो रिसेंटली कोई खास न्यूज़ नहीं है, फिर भी आप लोग नज़र डालोगे तो ये जो लेवल थी यहाँ पे आप लोग नज़र डालोगे 32.50 लेवल, उस लेवल को यहाँ पे स्टॉक ने ब्रेकआउट किया है। तो ये लेवल के ऊपर स्टॉक सस्टेन रहता है तो और ऊपर की तरफ जाने के चांसेस जो है बढ़ सकते हैं Reliance Power के अंदर। पर यहाँ पे आप लोग नज़र डालोगे तो Reliance Power जो है पिछले कई महीनों में काफ़ी बढ़िया रिटर्न है, पर पिछले डेढ़ महीने थोड़ा सा सस्टेन था। मंथली चार्ट के ऊपर आप लोग नज़र डालोगे Reliance Power के तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तकरीबन 32 लेवल पे लास्ट टाइम रेजिस्टेंस लिया था और अभी देख सकते हैं कि तकरीबन जो ग्रीन कलर की लाइन जो है वो 100 डेज़ का मूविंग एवरेज है, वहाँ पे सपोर्ट लेके स्टॉक सस्टेन है। Reliance Power भी देख सकते हो कि काफ़ी ऊपर से गिर के नीचे आया था स्टॉक, तो यहाँ से आप देख सकते हो कि पुल बैक करता है तो ऊपर 40 लेवल तक जाने के चांसेस ओपन हो सकते हैं स्टॉक के अंदर। बाकी कोई खास अपडेट नज़र नहीं आ रही रिगार्डिंग रिलायंस इंडस्ट्री स्टॉक।